औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम है मिस सादिया और आज मैं और आज मैं टू क्लास को पढ़ाऊँगी उर्दू। सब बच्चे अपनी उर्दू की बुक्स ओपन कर लें। पेज नंबर फिफ्टी फोर। पहले हमने Qaide e Azam चैप्टर की रीडिंग की थी, आज हमने मशक करनी है, एक्सरसाइज करनी है। सबसे पहले आप मुझे ज़ुबानी जवाब दें, Qaide e Azam का असल नाम क्या था? क्या था Qaide e Azam का असल नाम? मैंने आपको रीडिंग में क्वेश्चंस के आंसर्स भी बताए थे। Qaide e Azam का क्या नाम था? मोहम्मद अली जिन्ना। शाबाश। पाकिस्तान कब कायम हुआ? चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। वेरी गुड। Qaide e Azam कहाँ पैदा हुए? Qaide e Azam Karachi में पैदा हुए। ठीक है, ये देखें आप। सबसे पहला सवाल है, ज़बानी जवाब दें। पहला सवाल है, Qaide e Azam का असल नाम क्या था? मोहम्मद अली जिन्ना। मैंने यहाँ पे छोटा सा लिख दिया मोहम्मद अली जिन्ना, लेकिन आपने क्या करना है, आपने लिखना है Qaide e Azam का असल नाम, नाम तक लिख के फिर आपने लिखना है मोहम्मद अली जिन्ना था। क्या की जगह आपने मोहम्मद अली जिन्ना था लिखना है। Qaide e Azam का असल नाम क्या था? Qaide e Azam का असल नाम मोहम्मद अली जिन्ना था। पाकिस्तान कब कायम हुआ? पाकिस्तान चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कायम हुआ। आपने पूरे सवाल का पूरा जवाब देना है, आधा सवाल में से ही आपको जवाब मिल जाएगा। थर्ड है, Qaide e Azam कहाँ पैदा हुए? ठीक है, Qaide e Azam Karachi में पैदा हुए। ये फोर वाला ये आपके, ये आपको मैं बाद में बताती हूँ। ठीक है, पहले तीन सवाल हमने कर लिए। Qaide e Azam का असल नाम क्या था? मोहम्मद अली जिन्ना। पाकिस्तान कब कायम हुआ? पाकिस्तान चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कायम हुआ। और थर्ड वाला था, Qaide e Azam कहाँ पैदा हुए? Qaide e Azam Karachi में पैदा हुए। उसके बाद है दूसरा सवाल, वाव और नून गुना ये लगाकर जमा बनाएं, जैसे नाम से नामो, नाम था ना, नाम मीम के साथ हमने वाव लगा दिया और नून गुना, क्या बन गया? नामो। उसके बाद है मुसलमान। मुसलमान को कैसे लिखेंगे? मुसल मा नून है, नून के साथ वाव को और नून गुना, क्या बन गया? मुसलमानों। ठीक है, उसके बाद है काम, काफ अलिफ का, मीम के साथ वाव, मीम वाव मो, नून गुना, कामो। उसके बाद है कुर्बानी, कुर्बानियों। नून, ये वा ये वा यो और नून गुन्ना। क्या बन गया? कुर्बानियों। नून, ये की छोटी शक्ल साथ में हमने वाव और नून गुन्ना मिला दिया ये। ठीक है, यहाँ तक सबको समझ आ गई। उसके बाद है अंग्रेज़। ओके, यहाँ से मैं कलर चेंज करती हूँ। अंग्रेज़ों, अंग्रेज़ पूरा लिख के उसके आगे हमने वाव और नून गुना मिला दिया। क्या बन गया? अंग्रेज़ों। ठीक है। मुसलमान, मुसलमानों, काम, कामों, कुर्बानी, कुर्बानियों, अंग्रेज़, अंग्रेज़ों। हमने सबके आगे वाव नून गुना लगा दिया। उसके बाद है थर्ड वाला जुमले बनाए। अब हमने क्या बनाने हैं? जुमले। मेहनत, अली मेहनत करता है। आप अली की जगह अपना नाम भी लिख सकते हैं। मेरे पास अली छोटा था, मुझे लगा कि आप सब बच्चे इजीली से कर लेंगे, इसलिए मैंने अली लिख दिया। अली मेहनत करता है। ज़हीन, अली ज़हीन लड़का है। बहुत इजी छोटे छोटे से जुमले ये आपने अच्छे तरीके से याद करने हैं। अगला है ताकतवर, अली बहुत ताकतवर है। आप यहाँ पे अपना नाम भी लिख सकते हैं। अगर गर्ल्स हैं वो यहाँ पे अपना नाम भी लिख सकती हैं कि मरियम बहुत ताकतवर है। अगर लड़का है तो अली बहुत ताकतवर है, अहमद बहुत ताकतवर है, अहमद मेहनत करता है, अहमद ज़हीन लड़का है। यहाँ पे आप अपना नाम भी लिख सकते हैं, ठीक है। मेहनत, अली मेहनत करता है। ज़हीन, अली ज़हीन लड़का है। ताकतवर, अली बहुत ताकतवर है। ठीक है, यहाँ तक सब बच्चों को समझ आ गई। पहले से जुमले Qaide e Azam का मैं मैं अब दोबारा रिपीट कर रही हूँ। Qaide e Azam का असल नाम क्या था? Qaide e Azam का असल नाम मोहम्मद अली जिन्ना था। पाकिस्तान कब कायम हुआ? पाकिस्तान चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कायम हुआ। Qaide e Azam कहाँ पैदा हुए? ये थर्ड वाला है। Qaide e Azam Karachi में पैदा हुए। उसके बाद वाव नून गुना लगाकर हमने जमा बनाने थे, जैसे नाम से नामों, मुसलमान मुसलमानों, काम कामों, कुर्बानी कुर्बानियों, अंग्रेज़ अंग्रेज़ों। मेहनत, अली मेहनत करता है। ज़हीन, अली ज़हीन लड़का है। ताकतवर, अली बहुत ताकतवर है। ठीक है, ये सारा मैंने आपको करवा दिया है, लेकिन मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फोर नहीं करवाया। वो इसलिए नहीं करवाया क्योंकि वो आपने खुद करना है ये वाला सवाल।
ये वाला, फोर वाला किधर है ये। आपके ख्याल में पाकिस्तान को कैसे अच्छा बनाया जा सकता है? ये आपका घर का काम है, ये आपने अपनी होम असाइनमेंट में खुद लिखना है। आपने पूरे चैप्टर की रीडिंग भी कर ली, एक्सरसाइज भी कर ली। अब अब आपके लिए ये एक सवाल है कि आपके ख्याल में पाकिस्तान को कैसे अच्छा बनाया जा सकता है, कि, कि हम क्या करेंगे पाकिस्तान एक अच्छा मुल्क बन जाए। ये आपने अपना अपने तरीके से बताना है कि आपको आपके ख्याल में पाकिस्तान को हम कैसे अच्छा बना सकते हैं। ठीक है, ये आपका घर का काम है। और अब आपकी होम असाइनमेंट में एक सवाल ये हो गया और ये पूरे चारों के चारों सवाल अपना आप लोगों ने अपनी होम असाइनमेंट में करने हैं। ठीक है, तीन मैंने करवा दिए, फोर वाला आपने खुद करना है, आपने अपना ख्याल बयान करना है और साथ में आपने जुमले बनाने हैं। ये भी आपकी होम असाइनमेंट है। दो सवाल मैंने आपको दिए हैं होम असाइनमेंट में, सवाल जवाब और जुमले बनाएं। ये दोनों आपने अपनी होम असाइनमेंट में लिखने हैं, जुमले भी और चार सवाल भी। तीन सवाल आपको मैंने करवा दिए, चौथा आपने खुद करना है अपना, आपके ख्याल में पाकिस्तान को कैसे अच्छा बनाया जा सकता है। ठीक है, ये आपने खुद करना है, अपनी राय बयान करनी है। ठीक है, यहाँ तक सब बच्चों को समझ आ गई? उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चों को समझ आ गई होगी। अल्लाह हाफिज़।